हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल TAYARI SUCCESS KE में। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे सिद्धू कान्हू मुर्मू यूनिवर्सिटी का B A history honours third semester का syllabus. दोस्तों अगर आप history honours के स्टूडेंट हैं और सिद्धू कान्हू यूनिवर्सिटी से हैं तो ये वीडियो खास आप ही लोगों के लिए है। इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल्स में syllabus बताऊंगा, साथ ही साथ syllabus के साथ साथ मैं आपको वो भी बताऊंगा कि आपको तैयारी कहां से करना है। ठीक है, पूरा वीडियो आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेगा। प्लीज़ आप लोग सभी से मेरा रिक्वेस्ट रहेगा, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है तो थोड़ा पेशेंस बना के रखिएगा थोड़ा, और पूरा ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। आप लोग पीडीएफ के चक्कर में मत पड़िए, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, पीडीएफ आपको Telegram में मिल जाएगा। दोस्तों सबसे पहले आपका बात आता है कि थर्ड सेमेस्टर में आपका कितना पेपर है। तो सबसे पहला जो आपका पेपर रहेगा वो रहेगा कोर पेपर फाइव, ठीक है। तो उसमें क्या रहेगा आपका प्रा, प्रारंभिक मध्यकालीन भारतीय इतिहास, यानी सोलह सौ सॉरी दोस्तों छः सौ पचास से लेकर के आपका बारह सौ छः, यानी ये जो राजपूत वाला काल है इसको आपको पढ़ना है, जिसमें सबसे जो पहला टॉपिक है राजपूतों की उत्पत्ति। दोस्तों ये टॉपिक मैंने कवर करवा दिया है, आपको वीडियो का लिंक इसी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। राजनीतिक विकास में दोस्तों उसके बाद क्या पढ़ना है, प्रतिहार वंश, पाल वंश और राष्ट्रकूट वंश, ठीक है। इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट सवाल बनेगा ये तीनों का त्रिपक्षीय आंदोलन बनेगा, ठीक है। यानी त्रिकोणात्मक संघर्ष सवाल सबसे इम्पोर्टेंट रहेगा और इन सभी वंश को भी आपको पढ़ना है, ठीक है। उसका सामाजिक स्थिति कैसा था, राजनीतिक स्थिति कैसा था, उनका उनका जो धार्मिक स्थिति कैसा था, यानी पूरा डिटेल्स में आपको ये तीनों साम्राज्य को पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद सिंध पर अरब आक्रमण, दोस्तों ये इसका वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ये मैंने ऑलरेडी आपको कवर करवा दिया गया था, ठीक है, ठीक है। अरब आक्रमण के बाद चोल वंश, चोल के उदय, प्रशासनिक एवं स्थानीय स्वशासन के बारे में आपको बताना है और ये आपको पढ़ना है। दोस्तों चोल वंश का जो प्रशासनिक व्यवस्था है वो मैंने डिटेल्स में पूरा ईमानदारी के साथ बहुत मेहनत करके वीडियो बनाया था, वो भी आपका जो वीडियो है वो आपके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों गजनी का आक्रमण का प्राकृतिक कारण क्या था और प्रभाव, ठीक है। यानी मोहम्मद गजनी में जो मोहम्मद गजनवी था वो भारत पर आक्रमण किया था, उनका किस तरह से आक्रमण किया, कितने बार किया, क्या कारण थे, क्या परिणाम देखने को मिला, पूरा डिटेल्स में पढ़ना है गजनी भी और गौरी का, ठीक है। पूरा ये दोनों टॉपिक आपको पूरा का पूरा वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जो आपका अंतिम जो टॉपिक है फिफ्थ का वो है सामाजिक आर्थिक परिवर्तन, सामंतवाद, समाज परिवर्तन एवं धर्म विकास एवं क्षेत्रीय कला एवं वास्तुकला। दोस्तों मोटा मोटी अगर बात करें ये ये पूरा ये का ये पूरा आपका सी सी फाइव पेपर का, तो दोस्तों सी सी फाइव का लगभग लगभग आपका यहाँ से पूरा का पूरा मैंने आपको पहले ही कवर करवा दिया हूँ, ठीक है। आपको क्या करना है दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ आपको जो डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक है उस वीडियो लिंक से आपको पूरा का पूरा कवर कर लेना है। ये आपका पूरा कवर हो जाएगा, एक क्वेश्चन भी यहाँ से बाहर नहीं जाएगा, यहीं से आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा। यानी सी सी फाइव का टेंशन आपका ख़त्म, ठीक है। पूरा का पूरा वीडियो इसी चैनल पे अपलोड है दोस्तों। उसके बाद करें हम लोग कोर पेपर सिक्स की, तो कोर पेपर सिक्स में आपको पढ़ना क्या है, ब्रिटिश संवैधानिक विकास, यानी ब्रिटिश यानी जो अंग्रेज़ थे उनका संविधान का विकास कैसे हुआ, जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट उनका रूलर था उनका उनके बारे में पढ़ना है दोस्तों। पहला आपको पढ़ना है ट्यूडर। ट्यूडर का जो चौदह सौ पचासी से लेकर सोलह सौ तीन तक का जो उनका कार्यकाल था और शासन व्यवस्था था उनका पूरा पढ़ना है पहले। उसके बाद ट्यूडर का निरंकुशता के बारे में पढ़ना है। उसके बाद ट्यूडर का आपका संसद के बारे में पढ़ना है। उसके बाद स्टुअर्ट काल को पढ़ना है। उसके बाद जेम्स प्रथम का दिव्य अधिकार सिद्धांत को पढ़ना है। उसके बाद चार्ल्स प्रथम का ग्यारह वर्ष का अत्याचार को पढ़ना है। उसके बाद लंबी संसद को पढ़ना है, क्रोमोबोलिन प्रयोग पढ़ना है। उसके बाद पुनर्स्थापन चार्ल्स द्वितीय के बारे में भी आपको पढ़ना है। उसके बाद दोस्तों आपको गौरवशाली क्रांति को पढ़ना है, गौरवशाली क्रांति को पढ़ना है, हनोवर काल को भी आपको देखना है। उसके बाद जॉर्ज प्रथम एवं जॉर्ज द्वितीय के बारे में आपको पूरा डिटेल्स में पढ़ना है। जॉर्ज तृतीय के बारे में भी, यानी जॉर्ज प्रथम, द्वितीय और तृतीय के बारे में आपको पढ़ना है। आपका आपको सातवीं शताब्दी का रचनात्मक युग के बारे में आपको जानना है और व्यक्तिगत स्वतंत्रता की समस्याएं क्या क्या है ये भी आपको पढ़ना है। और साथ ही साथ आपको निपटान का कार्य के बारे में भी जानना है। दोस्तों ये जो आपका syllabus है ये पूरा का पूरा ब्रिटिश रूलर के ऊपर है और ब्रिटिश का जो शासन व्यवस्था उनका जो ये था उनके बारे में ही आपको पूरा पढ़ना है, ठीक है। ये आपका कोई भी यूनिवर्सिटी के syllabus में नहीं है, आप ही लोगों का है, तो ये थोड़ा टफ हो सकता है दोस्तों और ये ये मैंने नहीं पढ़ाया, ठीक है। तो आगे देखते हैं दोस्तों कोर पेपर सेवन के बारे में, है ना। कोर पेपर आपका फाइव कंप्लीट हुआ, ये भी आपका थर्ड सेमेस्टर में है, सिक्स भी हम बता दिए syllabus. अब देख रहे हैं कोर पेपर सेवन, ठीक है। कोर पेपर सेवन में दोस्तों आप लोगों को क्या पढ़ना है, झारखंड का इतिहास सत्रह सौ सत्तावन से लेकर दो हज़ार तक का इतिहास झारखंड का वो आपको पढ़ना है। सबसे पहले झारखंड में अंग्रेजों का शासन कैसे हुआ, उनका आगमन कैसे हुआ, ये आपको पहला पढ़ने पहले पढ़ना है। उसके बाद देखना है आपको बंगाल में ब्रिटिश सत्ता की स्थापना कैसे हुआ, विशेषकर यहाँ पर झारखंड के संदर्भ में आपको पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों औपनिवेशिक नीतियों एवं कृषि, भूमि, वन एवं रेलवे पर उनका प्रभाव कैसे हुआ अंग्रेजों का, ये आपको देखना है। उसके बाद संथाल परगना की स्थापना कैसे हुआ, ये आपको पढ़ना है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट आप लोगों को पढ़ना है जो आप लोगों का संथाल परगना में जो एक्ट लगा हुआ है, यानी सी एन टी और C P T, S P T, ये एक्ट को भी पढ़ना है आपको, ठीक है। ये क्या एक्ट है, इससे किस तरह का सवाल आता है, आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगा, ठीक है दोस्तों। उसके बाद आपको टाना भगत आंदोलन जानना है। नेक्स्ट है झारखंड में गांधीवादी आंदोलन क्या है, ये भी आपको देखना है। नेक्स्ट है रामगढ़ कांग्रेस उन्नीस सौ चालीस, ये भी आपको जो दोस्तों ये जो रामगढ़ अधिवेशन जो हुआ था ना वही है, इसको आपको पढ़ना है। उसके बाद झारखंड आंदोलन की उत्पत्ति एवं विभिन्न चरणों को बताना है। नेक्स्ट है ईसाई मशीनरी, उनके कार्य एवं आदिवासी समाज पर प्रभाव, ठीक है। ईसा जो इस ईसाई मशीनरी जो भारत आए थे और साथ ही साथ झारखंड जब आए अंग्रेजों के साथ, तो उन, उन्होंने किस तरह का झारखंड में कार्य किया और इनसे आदिवासी समाज को क्या प्रभाव पड़ा, इनके बारे में आपको बताना है दोस्तों। नेक्स्ट आप और अंतिम जो ये है वो है औपनिवेशिक शासन में, यानी अंग्रेजों के शासन में जनजातीय आंदोलन का प्रतिरोध, यानी स्पेशली संताल विद्रोह, कोल विद्रोह और उल्लंघन विद्रोह को बारे में आपको बताना है दोस्तों। ये जो कोल विद्रोह है आपका कवर करवा दिया गया है, वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। संताल विद्रोह ये भी मैंने कवर करवा दिया है, ठीक है, तो इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यानी मोटा मोटी आप कह सकते हैं दोस्तों, आप लोगों का जो थर्ड सेमेस्टर का जो syllabus है ना, कम से कम मैंने पंद्रह से बीस वीडियो अपलोड कर दिया हूँ। अगर आप इतना ही कर लेते हैं ना तो आप लोगों का बेड़ा पार है, ठीक है, आपको कहीं भटकना नहीं पड़ेगा दोस्तों। उसके बाद हम लोग जी पेपर का देखते हैं, क्योंकि आप लोग सभी जानते हैं कि हम लोग का जनरल इलेक्टिव का भी एक पेपर होता है ऑनर्स के साथ साथ, ठीक है। तो उसमें क्या है, जनरल इलेक्टिव में जनरल इलेक्टिव जो पेपर थर्ड है उसमें कौन सा syllabus है वो देखिए, मध्यकालीन भारतीय इतिहास, ठीक है, मध्यकालीन भारतीय इतिहास बारह सौ छह से लेकर सत्रह सौ सात। दोस्तों ये जो टाइम था ये दिल्ली सल्तनत और मुगल पीरियड था, इसके बारे में आपको जनरल इलेक्टिव पेपर थ्री में आपको पढ़ना है, ठीक है।
दोस्तों उसमें सबसे पहला जो टॉपिक था वो है इतिहास लेखन स्रोत और उनकी व्याख्या, यानी जो मध्यकालीन भारतीय इतिहास का जो स्रोत है, उनका इतिहास है, उनके बारे में व्याख्या करना है। दोस्तों इस वीडियो का जो दोस्तों ये जो टॉपिक है इसका मैंने वीडियो बनाया है और इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ये भी कंप्लीट करा दिया हूँ। नेक्स्ट है भारत में तुर्क शासन की स्थापना कैसे हुआ, इसमें आपको स्पेशली मुगल पीरियड को पढ़ना है, ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट है हम लोग को कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, बलबन। दोस्तों ये तीनों के ऊपर मैंने वीडियो बनाया हूँ और ये भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इल्तुतमिश इल्तुतमिश के बारे में भी बताया हूँ और बलबन के बारे में भी, तीनों का वीडियो आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में और चैनल पर भी। अलाउद्दीन खिलजी का दोस्तों एक सवाल आपका हंड्रेड परसेंट एग्जाम में आएगा, वो है बाजार नियंत्रण प्रणाली, ठीक है, और उनका राजस्व व्यवस्था, वही टॉपिक है। आपको ये ये, ये जो टॉपिक है ये भी आपको इसी चैनल पे मिल जाएगा वीडियो डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों आपको पढ़ना है तुगलक वंश। तुगलक वंश में मोहम्मद बिन तुगलक की नीति, दोस्तों इसका भी वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कहीं भटकने की कोई ज़रूरत नहीं है। फिरोज शाह तुगलक की आंतरिक सुधारें, ये आपको पढ़ लेना है और इसका मैं वीडियो आपको बना दूंगा। नेक्स्ट है मंगोल खतरा एवं तैमूर का आक्रमण। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट रहेगा, हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट रहेगा, एग्जाम में आने लायक सवाल है तैमूर का आक्रमण। उसके बाद पढ़ना है आपको सिकंदर लोधी। उसके बाद पढ़ना है दिल्ली सल्तनत की प्रशासनिक एवं केंद्रीय, प्रांतीय एवं सैन्य संगठन एवं इक्ता प्रणाली। यानी दोस्तों ये इसमें जो आपको दिया गया है इसमें थोड़ा सा आपको डिटेल्स में पढ़ना है। दिल्ली सल्तनत का जो प्रशासनिक व्यवस्था है उसको भी देखना है, केंद्रीय व्यवस्था, प्रांतीय व्यवस्था एवं उन लोग का जो सैन्य संगठन का जो प्रणाली था वो किस प्रकार का था, साथ ही साथ इक्ता प्रणाली क्या है ये भी आपको पढ़ना है। नेक्स्ट है धार्मिक धर्म और संस्कृति। धर्म और संस्कृति से आप लोगों को दो ही चीज़ याद रखना है दोस्तों। एक है सूफीवाद क्या है, उनका सिद्धांत के और उनके क्या क्या रीति रिवाज था वो आपको पढ़ना है, और दूसरा आपको पढ़ना है भक्ति आंदोलन। दोस्तों भक्ति आंदोलन का वीडियो चैनल पे ऑलरेडी अपलोड है तो आप लोग देख सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों आप लोग को पढ़ना है विजयनगर साम्राज्य और बहमनी साम्राज्य के राजनीतिक एवं सांस्कृतिक, ठीक है, इनके राजनीति और उनके संस्कृति को देखना है। उसके बाद हम अगर हम लोग आगे चलते हैं तो आगे हम लोग देखते हैं जो बाबर के बारे में आपको पढ़ना है, विजेता एवं समाज निर्माता के रूप में। उसके बाद शेरशाह के सूरी के प्रशासनिक एवं राजस्व नीति के बारे में आपको पढ़ना है। दोस्तों अकबर से एक सवाल हंड्रेड परसेंट आएगा लॉन्ग क्वेश्चन में, चाहे वो राजपूत नीति हो या फिर धार्मिक नीति हो। दोस्तों ये सवाल मैं आपको एक से दो दिन में जरूर चैनल पे अपलोड करूंगा, तो आप लोग वहां से आपका कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपको आगे पढ़ना है जहांगीर के बारे में। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट है शाहजहाँ का युग को स्वर्ण युग क्यों कहा जाता है, ये सवाल आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये आपको पढ़ लेना है। उत्तराधिकारी का युग।
नेक्स्ट है औरंगजेब का दक्कन नीति और धार्मिक नीति। दोस्तों ये इन दोनों में से एक सवाल बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है और हंड्रेड परसेंट एग्जाम में आएगा, औरंगजेब का दक्कन नीति और धार्मिक नीति। नेक्स्ट है मनसूबदारी प्रथा और जागीरदारी व्यवस्था। दोस्तों इन दोनों सवालों में से मैं हंड्रेड परसेंट लिख के देता हूं कि एक सवाल आएगा, हंड्रेड परसेंट मतलब हंड्रेड परसेंट। इन दोनों में से एक सवाल हंड्रेड परसेंट हर साल पूछा जाता है तो आएगा, मतलब आएगा। नेक्स्ट है दोस्तों शिवाजी का प्रारंभिक जीवन और उनकी प्रशासनिक व्यवस्था, ठीक है, उनका प्रारंभिक उनका पूरा जीवनी को पढ़ लेना है और प्रशासनिक व्यवस्था को भी एक बार देख लीजिएगा। उसके बाद पूरा सल्तनत काल की वास्तुकला एवं मुगल काल की वास्तुकला को एक बार पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों यूरोपीय शक्ति के बारे में एक बार पढ़ना है, यूरोपीय शक्ति का कैसे आगमन हुआ, पुर्तगाली का, फ्रेंच का, अंग्रेजों का, ठीक है। दोस्तों ये रहा आप लोगों का C C five, C C six, C C seven. उसके बाद आपका जो ये पेपर था जनरल इलेक्टिव, ठीक है, जनरल इलेक्टिव का थ्री नंबर, जी ई का थ्री नंबर। उसके बाद दोस्तों आप लोगों का ही syllabus में एक एक्स्ट्रा टॉपिक है जो सब्सिडरी वन के नाम से है, वो उसमें आपको पढ़ना है गांधीवादी विचारधारा, ठीक है, यानी महात्मा गांधी के जो थॉट थे उनके बारे में ही आपको पूरा पढ़ना है। ये छोटा सा syllabus है लेकिन ये भी इम्पोर्टेंट है, आप सभी को पढ़ना है। दोस्तों पहला है गांधी जी पर प्रभाव, गांधी जी का क्या प्रभाव पड़ा समाज पे उनको जानना है। उसके बाद गांधी जी का सत्य और अहिंसा का दर्शन कैसा था। नेक्स्ट है उनका सत्याग्रह, व्यक्तिगत सत्याग्रह जो क्या था वो किस प्रकार किस हद तक इम्पोर्टेंट था वो एक बार पढ़ लेना है। उसके बाद है निष्क्रिय प्रतिक्रिया, यानी किसी का किसी के ऊपर उग्र ना होकर के निष्क्रिय अवस्था में रहकर कैसे असहयोग और सविनय अवज्ञा आंदोलन से आज़ादी दिलाया उसके बारे में आपको पढ़ना है। उसके बाद ट्रस्टीशिप की सिद्धांत वो आपको देखना है और रचनात्मक कार्यक्रम के बारे में भी आपको देखना है। नेक्स्ट है दोस्तों बुनियादी शिक्षा के लिए गांधी जी क्यों जोर देते हैं वो पढ़ना है और गांधी जी का आधुनिक समय में प्रासंगिकता, ठीक है, प्रासंगिकता ये भी आपको जानना है। तो दोस्तों मोटा मोटी यही सब आपको पढ़ना है। और उसके बाद दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ आपको वीडियो कहाँ से देखना है और आपको कहाँ से आपको पूरा पूरी वीडियो मिल जाएगा। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आप अगर वीडियो के डिस्क्रिप्शन से नहीं खोज पाते हैं तो आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले जिस वीडियो चैनल से आप अभी इस वीडियो को देख रहे हैं आप लोग डायरेक्ट प्लेलिस्ट पे जाइए। प्लेलिस्ट जैसे जाएंगे वहाँ पर लिखा रहेगा U G semester three history honours, ठीक है। उसमें जैसे देखिए आपका पहला जो क्वेश्चन है वो भारत पे सिंध का आक्रमण, ये आपका syllabus में है। चोल का प्रशासनिक व्यवस्था, ये भी आपके syllabus में है। त्रिकोणात्मक संघर्ष, ये भी आपके syllabus में है। राजपूत का पतन, राजपूत का उदय, ये भी आपका syllabus में है। उसके बाद आगे हम लोग देखेंगे तो ये भी आपका syllabus है। मोहम्मद गजनवी का जीवन परिचय, उनका क्या उद्देश्य था, सब कुछ इसमें डिटेल्स में है। उसके बाद है कुतुबुद्दीन ऐबक की समस्याएं, और आगे देखेंगे तो इल्तुतमिश के बारे में है, दिल्ली सल्तनत का पतन के बारे में है, अलाउद्दीन खिलजी के बारे में है। यानी आप लोग का जितना syllabus है इसको मैंने ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिया हूँ। आप लोग को कुछ नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ जा कर के यहाँ से पढ़ लेना है और अच्छा से नंबर हासिल करना है। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक था। मेरा रिक्वेस्ट है दोस्तों, इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।